नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर। दोस्तों, रेगुलरली हम लोग बात कर रहे हैं मार्केट के अंदर के जो मार्केट का स्ट्रक्चर है वो फोर्टीन अगस्त से जो हम लोगों ने बताया था कि मार्केट जो है वो बाय ऑन डिप ही रहेगा, तो इसमें मार्केट में शॉर्ट मत करना गलती से भी। और ये वीडियो जो है आपको हमारे चैनल पे मिल भी जाएगी, तो आप देख सकते हो कि फोर्टीन अगस्त जो है आपको दिखेगी, यस यहाँ पे। तो यहाँ पर आपको समझाया गया था, फोर्टीन अगस्त की ये वीडियो है, उसके पहले वाली वीडियो में भी समझाया गया था कि क्या हम मतलब बॉटम के पास हैं, और नेक्स्ट डे बॉटम बन गया था। तो यही वाली वीडियो एक महीने से ज़्यादा हो चुका है, तो जाके चेक कर लेना। बॉटम के आसपास आपको समझाया गया था कि मार्केट में स्ट्रक्चर जो है वो एक तरीके से आ, क्या कहते हैं उसको, बाय ऑन डिप का ही है, ठीक है ना। और साथ में आपको ये भी समझाया गया था कि भाई प्राइस एक्शन जो है ना वो Banknifty का बहुत ज़बरदस्त है, ठीक है। तो बहुत ज़बरदस्त मतलब Banknifty शॉर्ट मत करना। और आपका जो ओवरऑल मार्केट है, nifty Banknifty दोनों, उसमें एक नई साइकिल है जिसकी वजह से मार्केट के अंदर आपको क्या कहते हैं बाय ऑन डिप का माइंडसेट ही रखना। आज दोस्तों मार्केट के अंदर गैप अप खुला, जस्ट because के यहाँ पर एक नई मतलब जो आपका यूएस के अंदर फेड का इंटरेस्ट रेट कट हुआ था, तो उसकी वजह से गैप अप खुला। गैप अप खुलने के बाद मार्केट के अंदर गिरावट आई, प्रॉफिट बुकिंग आई थोड़ी बहुत, ठीक है। लेकिन याद करो हमने कल एक आपको लेवल दिया था, कल वाली वीडियो के अंदर जाके चेक करना कि nifty के अंदर अगर आपका 25,410 के लेवल के ऊपर क्लोजिंग हो जाती है तो ये क्लोजिंग किसी ना किसी हद तक बहुत बेटर क्लोजिंग होगी। याद करो कल की वीडियो में समझाया था, आई होप सबको याद होगा। याद है कि नहीं कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना, ठीक है। कल की वीडियो में समझ जाऊँगा कितने लोगों ने देखी होगी, तरीके से देखी होगी, ठीक है। तो कल की वीडियो में समझाया था कि ये लेवल एक ऐसा लेवल है nifty के अंदर जिस लेवल के ऊपर अगर क्लोजिंग मिल जाती है तो ये मार्केट को फर्दर स्ट्रेंथ दे देगा, पहली चीज़। लेकिन साथ में एक बात और बोली थी कि इस लेवल के ऊपर पहले दिन क्लोजिंग होनी चाहिए एंड सेकंड डे जो है इस लेवल के ऊपर ही ट्रेड करते रहना चाहिए मार्केट को। यानी कि आज पहली कंडीशन तो फुलफिल हो चुकी है कि भाई यहाँ पे मार्केट इस लेवल के ऊपर क्लोज हो चुका है, लेकिन अब कल क्या मार्केट इसी लेवल के ऊपर ट्रेड करेगा पूरा दिन, और क्या मार्केट इस लेवल के ऊपर जाके कहीं ना कहीं क्लोजिंग देगा, ये देखने वाली बात है। तो कल का दिन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। कल के दिन वीकली कैंडल की भी क्लोजिंग होगी, याद रखना। तो अगर ऐसा होता है, जो ये दो कंडीशन मैंने अभी आपको बताई, तो डेफिनेटली यहाँ पर मार्केट के अंदर स्ट्रेंथ फिर से लौट कर आएगी, ठीक है।
ओवरऑल तो स्ट्रेंथ में है मार्केट, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन और भी ज़्यादा स्ट्रेंथ मार्केट में आ जाएगी, ठीक है ना। तो ख्याल रखना ये वाली बातों को जो मैंने अभी आपको समझाया है। अब आपके सामने चार्ट मैंने ओपन कर लिया है, nifty का चार्ट है, ठीक है। लग रहा होगा भाई सबको कि भाई ठीक है, यहाँ पर जो है आपका नेगेटिव कैंडल है, मान लिया नेगेटिव कैंडल है, लेकिन जो इस कैंडल का जो लो है, जब तक उस ल, उस लो के नीचे क्लोजिंग नहीं मिलती, याद रखना, जब तक आज का जो कैंडल है उसके लो के नीचे क्लोजिंग नहीं मिलती तब तक ये कैंडल एक्टिव नहीं होगी, और अगर एक्टिव नहीं होगी तो फिर क्या होगा, फिर इस कैंडल का फ़ायदा कुछ नहीं होगा। अभी तो नेगेटिव कैंडल है, समझ गए, सब बढ़िया बात है, लेकिन आज की कैंडल का जो लो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया। अब यहाँ पर मैंने सारे फिबोनाची लेवल जो है हटा दिए हैं, क्योंकि वो फिबोनाची लेवल्स जो हैं वो आपके अचीव ऑलरेडी हो चुके हैं, ठीक है ना। और दूसरी चीज़, टोटल जो आप मैंने आपको समझाई थी कल के दिन क्या कि फाइव वेव्स में मार्केट चलेगा, तो वो दोस्तों यहाँ से चेक कर लो, एक दो तीन चार और यहाँ पर ये पाँच, ऑलरेडी फाइव वेव्स इसमें कंप्लीट हो चुकी हैं। अब nifty के ऊपर हम लौट कर आएंगे, क्यों? क्योंकि मुझे यहाँ पे Banknifty में अभी जो है उसमें फाइव वेव पूरी होती नज़र नहीं आ रही हैं। क्लियर, समझ में आ गया क्यों नहीं आ रही हैं? क्योंकि अभी इसमें जो है ये एक, ये दो और ये तीसरी चल रही है, ठीक है ना। तो अगर इसमें आएगा तो डिप आएगा और फिर पांचवी तीसरी के ऊपर भी जाएगी, ठीक है ना। तो ये वाली बात को याद रखना। तो अभी क्योंकि Banknifty जो है वो आपका थर्ड वेव में ही है, चौथी आएगी, पांचवी, चौथी आने के बाद फिर पांचवी ऊपर जाएगी, तो जिसकी वजह से देखो मैं आपको कल भी समझाया था कि nifty में ज़्यादा कुछ करने को है नहीं, ठीक है, बट Banknifty में बहुत कुछ करने को है, ठीक है। तो जो भी डिप आएगा ना अभी भी Banknifty में, तो वो बाय हो जाएगा और फिर मार्केट ऊपर जाएगा पांचवी वेव में, लास्ट वेव में। अब मैं आपको एक चीज़ समझाना चाहता हूँ कि अगर इसमें अभी भी अपसाइड के चांसेस बचे हुए हैं, बट एक छोटा मोटा डिप आना ज़रूरी है मार्केट के अंदर, आ जाता है बहुत बढ़िया रहेगा, हेल्दी हो जाएगा मार्केट Banknifty का स्पेशली। तो यहाँ पर अगर मार्केट में पांचवी वेव बननी बाकी है जो कि हमको दिख रहा है, तो यहाँ पर Banknifty गिर, गिरे ना और nifty गिर जाए ऐसा नहीं होगा। nifty गिर जाए और Banknifty बढ़ जाए, मतलब this is not going to happen, ठीक है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि Banknifty जो है ना वो आपका nifty को होल्ड करेगी, होल्ड कर सकती है, याद रखना। ऑलरेडी जो मार्केट है Banknifty की वजह से, देखो Banknifty चल रहा है ना, एक दो तीन चार पाँच, लगातार चार बल्कि छः, एक दो तीन चार पाँच छः, छः दिन से मार्केट पॉजिटिव क्लोज दे, दे रहा है ना Banknifty का, ठीक है। लेकिन nifty देख लो, nifty देख लो, nifty क्या कर रहा है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच दिन हो गए लगातार nifty को वो एक लेवल पे होल्ड है। मेरी बात समझ रहे हो? तो यही मैं कहना चाहता हूँ और ये मैं आपको बहुत दिनों से कहता आ रहा हूँ। क्या कहता आ रहा हूँ कि nifty में ज़्यादा चांसेस नहीं है भैया, nifty में कोई ज़्यादा चांसेस नहीं है, nifty अभी होल्ड कर रखा है, ठीक है। लेकिन दोस्तों Banknifty अगर ऊपर जाती है, जिसके चांसेस अभी भी बहुत हैं, ठीक है, वह कैसे हैं चांसेस समझा दिया है, अभी थर्ड वेव चल रही है, फिर चौथी आएगी, फिर पांचवी जाएगी। तो Banknifty की वजह से nifty होल्ड पे हो जाएगा। nifty में चाहे स्ट्रेंथ हो चाहे ना हो, लेकिन nifty नीचे नहीं गिरेगा, ठीक है, क्यों? Because of the bank Nifty. तो इसीलिए अभी भी कह रहा हूँ कि अभी भी अगर शॉर्ट करने का मन है, ठीक है, तो भाई देखो मैं तो फेवर में नहीं हूँ। हाँ, मैं ये इस चीज़ को एडमिट करता हूँ कि एक छोटा मोटा डिप आ सकता है Banknifty में और nifty में भी आ सकता है, लेकिन वो डिप भी मेरे ख्याल से तो बाय हो जाएगा, ठीक है। तो अभी भी जो स्ट्रक्चर ओवरऑल है वो कहीं ना कहीं वेव कंप्लीट नहीं हुई है, जिसकी वजह से अभी भी बाय ऑन डिप रहेगा, पहली चीज़, ठीक है जी। दूसरी चीज़, दूसरी चीज़ क्या कि nifty के अंदर मैंने कि आपका, एक मिनट रुको, इस वाली ट्रेंड लाइन को आप इस वाली ट्रेंड लाइन से मिला दो, मतलब इस लो को इस लो से मिला दो, बल्कि इससे भी मिला सकते हो। इसको हटा देते हैं, अभी इसका कोई काम नहीं है, ठीक है, समझ गए। ओवरऑल ये जो ट्रेंड लाइन है ना, ये क्या कर रही है, ये अभी सपोर्ट का काम कर रही है, जब तक इस ट्रेंड लाइन के नीचे क्लोजिंग ना मिल जाए, ठीक, जब तक तो शॉर्ट करना ही नहीं है। nifty में तो करना ही नहीं है, और Banknifty तो वैसे ही सुपर स्ट्रांग है, अभी भी स्ट्रांग है, मतलब क्योंकि इसमें चौथी के बाद पांचवी वेव आएगी। तो ओवरऑल हमारा क्या कंक्लूजन निकला कि भैया nifty में तो आपको शायद कमाने को अभी उतना ना मिल पाए, क्योंकि इसकी तो ओवरऑल रैली काफ़ी अच्छी चली आ रही है, लेकिन Banknifty में मौका मिलेगा डिप का तो उसे हम बाय करेंगे, ठीक है। अभी भी माइंडसेट को पॉजिटिव ही रखेंगे, ठीक है, जब तक कि Banknifty की टोटल पाँच वेव कंप्लीट नहीं हो जाती। समझ में आ गया, क्लियर हो गया, समझ में आ गया सब कुछ, I hope समझ में आ गया होगा, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं। तो ये nifty Banknifty का प्राइस एक्शन था जो कि मैंने आपको क्लियर कर दिया। option chain देखोगे नेक्स्ट वीक की तो option chain में nifty में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ पोजीशंस बिल्ड हो रही हैं। देखो यहाँ पे out of the twenty twenty thousand thirteen thousand positions आज बिल्ड हुई हैं, यानी कि कोई चाहता है मार्केट ऊपर जाए, अभी भी चाहता है, ठीक है, अभी भी चाहता है कम से कम 600 तक तो जाए, और 600 तक तो आज ही गई थी, ठीक है। तो भैया अभी पोजीशंस 600 वाले 700 वाले क्लोज नहीं किए हैं, ठीक है। बेशक से यहाँ पे प्राइस एक्शन आपको लगे कि बेकार है, उल्टा है, बट प्राइस एक्शन पर डाटा जो है अभी भी बुलिश है। स्ट्रक्चर जो है डिप के बाद भी बाय हो जाएगा ये बोल रहा है, तो option chain तो भैया बुलिश है। स्ट्रक्चर बाय ऑन डिप का है, जब तक ये ट्रेंड लाइन टूटे बियरिश नहीं होना, ठीक है। एफ आई आईज कहीं ना कहीं आज जाके थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग करी है उन्होंने, बट उतना ही पैसा का जो है माल खरीद लिया डी I eyes ने, ठीक है। तो पोजीशंस, पोजीशंस कुछ भी नहीं है, जितना दो लाख सैंतीस हज़ार कल था, दो लाख तेईस हज़ार आज है। कहीं ना कहीं थोड़ा सा इन्होंने थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग की है, बहुत माइनर कहते हैं इसको प्रॉफिट बुकिंग करना, तो ये बहुत माइनर है, ठीक है। कहीं ना कहीं तो देखो प्रॉफिट बुकिंग थोड़ा बहुत तो करेगा ना एफ I भी, बट बहुत हैवी नहीं किया है, जिसकी वजह से हमें कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। एनालिसिस क्या कहता है? एनालिसिस ये कहता है कि अभी भी डाटा जो है वो बुलिश ही है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है डरने वाली। देखो और ऊपर से स्टॉक फ्यूचर्स भी बाय कर रहे हैं, ये स्टॉक फ्यूचर्स हो सकता है नेक्स्ट मंथ के लिए बाय कर रहे हो, ठीक है, क्योंकि अब एक्सपायरी नज़दीक है। तो वही मैं कहना चाह रहा हूँ कि भाई अभी भी जो है ना ओवरऑल जो अंदर से <coughs> डाटा के अंदर से मतलब निकल के आ रही है स्टडी, क्या निकल के आ रही है कि अभी भी मार्केट अगर डिप आती है और इस वाली लाइन पे सपोर्ट लेता है तो डेफिनेटली हम लोग फिर बाय में ही जाएंगे, अभी भी हम बेरिश तो कम से कम नहीं बनेंगे। अच्छा एक आज ना रिलायंस का जो है वो अभी चार्ट काफ़ी बेटर नज़र आया है प्राइस एक्शन के बेसिस के ऊपर। ये आज की जो कैंडल है ना ये काफ़ी कह सकते हो आप इसको मतलब अच्छी कैंडल है, ठीक है, एक अच्छी कैंडल है। कल ना रिलायंस के ऊपर ना फोकस करना, याद रखना कल रिलायंस के ऊपर आपको फोकस रखना है। रिलायंस जो है वो कल हो सकता है एक अच्छी मतलब बढ़त दिखाए, उम्मीद लग रही है, ठीक है, बट उसके लिए आज के कैंडल का हाई तोड़ना होगा, ठीक है। और देखते हैं, मेरे ख्याल से यहाँ तक तो आ सकता है अभी भी तीन हज़ार तक का, तीन हज़ार तक का लेवल तो अभी भी आ सकता है। जो पुराना लेवल था ना तीन हज़ार का, बहुत दिन से हम डिस्कस कर रहे थे, एक झटका ऊपर तक का दे सकता है तीन हज़ार तक का। प्राइस एक्शन काफ़ी अच्छा बना हुआ है किसका, रिलायंस का। H D F C bank में तो भैया हम लोगों ने चिल्ला चिल्ला के आपसे बोला था कि H D F C bank को याद रखना, H D F C bank जो है ना वो आपको खींच देगा। कब खींच देगा? जब सोलह सौ अस्सी के ऊपर क्लोजिंग हो जाएगी। आज देख लो कहाँ खड़ा है, सत्रह सौ के आसपास खड़ा है। तो तीस, तीस पॉइंट यानी कि बहुत होते हैं इसमें, तीस पॉइंट मतलब तकरीबन दो परसेंट के आसपास का आ, मतलब मूव, ठीक है।
तो मतलब आप देख लो खुद ही, ठीक है। तो अभी भी जो मैं ये कहूँगा, इसकी वीकली कैंडल अगर देखोगे आपको समझ में आ जाएगा H D F C bank की, ये देखो है ना, मैं थोड़ा ये चार्ट्स हटा देता हूँ, ड्राइंग हटा देता हूँ। अब देखो ज़रा वीकली कैंडल, तो भैया अभी भी H D F C bank कहीं ना कहीं, ठीक है, स्ट्रेंथ में ही आ रहा है, है ना। और इसकी पांचवी वेव चल रही है, मैंने आपको बता रखा है ऑलरेडी, ठीक है, दिखा भी देता हूँ। ये देखो एक दो तीन चार और पाँच, पांचवी वेव कहीं ना कहीं, मेरा टारगेट तो पांचवी वेव का ये है अट्ठारह सौ चौवन। तो आप चाहे आपको मजाक लगे चाहे कुछ भी लगे, हो सकता है अगले महीने आए, हो सकता है नवंबर में आए, मुझे नहीं पता, लेकिन वेव के हिसाब से जो टारगेट है वो यही है, ठीक है। अगर यहाँ तक आगे आना है H D F C bank तो nifty भी ऊपर जाएगा, Banknifty भी ऊपर जाएगा। तो अभी जस्ट because के H D F C bank और रिलायंस के चार्ट अच्छे हैं, इस वजह से भी, इस वजह से भी आप शॉर्ट नहीं कर सकते मार्केट में। समझ में आया? क्लियर हो गया सब कुछ? आई होप क्लियर हो गया होगा, ठीक है जी। मिलते हैं दोस्तों फिर कल live market के अंदर अपने Telegram channel के ऊपर। और शॉर्ट मत करना अभी भी, चाहे वेट करना पड़ जाए एक दो दिन का, लेकिन शॉर्ट प्लीज़ मत करना, ठीक है। चलो, thank you, thank you so much for watching this video, thank you.